तो दोस्तों स्वागत है आपका एक नए पॉडगास में और आज हमारे साथ है हमारे छोटे भाई रौनक रौनक एक NGO रन करते हैं सिख एड के नाम से और ये एक बिजनेसमेन भी है इनका ब्रैंड है स्क्यूडेक और आज हमारे साथ ये बहुत सारी इंट्रेस्टिंग बात क्रिशन जी का जगनातपुरी टेंपल है वहां पर अभी जगनातपुरी यात्रा भी निकली है तो वहां की कुछ मिस्ट्री भी हम इनसे जाने हैं और बहुत सारी तरह की बाते इस पॉडगास में होने वाली है तो रौनक भाई वेलकॉम थांक यू एक तो मेरा सपना सपन बाई आप इतनी अच्छी पवित्र जगह से आते और आप इतना अच्छा काम भी गरते तो आप जैसे लोगों का तो हम वेट करते हैं कि ऐसे लोगों के साथ बैठे हम भी कुछ सीखें और हमारी और ऑडियन्स के लिए भी कुछ नया कुछ अच्छा वैल्यूबल निकल के बिल्कुल आपने तो शुरू से सपोर्ट किया है चाहे हो सिखेड हो चाहे हो मेरा ब्रैंड हो अब लोगों ने तो हमेशा सपोर्ट किया है बाई कुछ हो जाए वहां की मिस्ट्री जगनाथ की कुछ बढ़िया हो मैं बिलॉंग करता हूँ कटक से जो पूरी से अराउंड 80 किलोमेटर्स दूर है तो जगनाथ पूरी जैसे आपको पता है वो साइन्स से भी हट के है जो चीज लोग बोलते ना कि साइन्स होना चीए यह चीज नहीं हो सकती लेकिन वो भी चीज़े वहां पे होती है अब जब श्री किष्ण जी की जब उनका अंतिम सस्कार हुआ थ तो ऐसा बोला जाता है कि उनका हाट अभी भी वही पे धड़कता है जगनाथ जी के मंदिर में और यूजुली क्या होता है जितने भी मूर्ती वगरा होते हैं वो मिट्टी से बनते हैं जगनाथ जी की मूर्ती भी लकडी से बनती है और ऐसा बोला जाता है कि हर 12 साल में उ जो जाता है वह भी उसके आखे पठ्टी से बाग दीजाती हैmos और हाथ भी उसका cover कर दिया जाता है जब पुरानी मूर्ती से नई मूर्ती में स्विच करते हैं वान उनका हाट जब प्लेस करते हैं तो जॉता है वो धड़कता है दिल दो सब्सक्राइब ऑची की इ죠 में गाल रोव THE Bhingya, λαना जिन दे पाया है लोगा है वह आफु के पूरए टाउन के लाइट इसे उनkie होती है, वमया अगिकहा दो जुका मुझां का यृछ को होता है, छिकी मंदिर की भी सारी लाइट्स बंद कर दी जाती है और एक ही पुजारी रहेगा अंदर जो चेंज करेगा और ऐसा बोला जाता है कि अगर जो देख लेता है वो प्रसेस होते वे तो उसकी वहीं पर मृत्ति हो जाएगी तो इसलिए उनके आखे हाथ सब कवर होता है थो पुजारी जी हैं वो कितने टाइम से कर रहे हैं क्योंकि वो बहुत टाइम से कर रहे हो तब उनके मालूम होगा कि मूरति यहां पर यहां डरी है वो एक फैमली की प्रता चलती आ रही है तो जेनरेशन भाई जेनरेशन वो चीज कोई पर हो रही है और यह जो बारा साल में चेंज होनी का रीजन है यही जो कृषिन जी के अंदर से जो क्रिशन जी की क्या बुलते है वाई जो रिजह आते हैं अउसमें से और हाट की साथल, आर्जी से मिल्ट हो जाता है उनकी मूर्थी तो इतने raises रहते हैं इसलिए वो 12 साल में एक बार मुर्ती वहाँ पे change होती है तो आप तो भाई या वहाँ पे जैसे गए होगे हो तो कैसी feeling आती है वहाँ पे next level है मतलब चार धाम में से एक धाम है तो मन तो पवित्र होई जाता है और इतने सारी चीज़े हैं मतलब मंदिर के चार धार में से एक सिंग दवार है आप मंदिर के बाहर खड़े होंगे तो वेव्स के आवाजे आएंगे क्योंकि वहाँ सी है पास में जैसे ही मंदिर के अंदर जाएंगी पूरी शांती मतलब बिलकुल आवाज नहीं आएगा और आपको वो चीज़ फील होगा आप जैसे अंदर से बाहर से अंदर जाते हैं वो चीज़ आपको फील होगा भाई, can you explain the energy that you feel there क्योंकि मैं ये इसलिए पोछे नहीं क्योंकि हम रिसेंटली विरंदावन गए ते कि ऐसी energy feel करी आपने मैंने तो energy क्या मतलब वो वाई भी अलग है वो चीज़ ही अलग है वो शांती ही अलग है शब्दों में बयानी कर सकते हैं शब्दों में बयानी कर सकते हैं तो हमारी पूरी team जाती है every month दर्शन करने के लिए क्योंकि business से time निकाल के हम लोग को लगता है कि एक बार इतने बड़ा धाम है month में एक बार तो दर्शन करके आए तो हम लोग जाते हैं वहां पर दर्शन करने और मतलब मैं express ही नहीं कर सकता वह feeling क्या है उतना संस्कृती नहीं फॉलो कर पाते foreigners आके हमारी संस्कृती फॉलो कर रहें वहां पर क्रिष्टन जी का नाम ले रहे हरे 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 क्रिष्टन बोल के जा रहे पूरा इंडियन अटायर में पहन के तो वह चीज मतलब feeling ही अलग है वहां आप जाओगे तो आपको लगे है कि अपका मन पवित्र हो गया तो बहुत अच्छा लगता हूँ आप और वहां पर ऐशा भी तो है कि उपर से कोई प्लेन नहीं fly करे यह नो-fly zone है प्लेन तो चलो fly करता नहीं है लेकिन जैसे मंदिर होते हैं या दूसरे गुर्दवारे हो गया कही होगे तो वहां बर्ड्स भी बैठते हैं लेकिन जगनाजी के मंदिर में कोई बर्ड्स भी उनके वहां से नहीं उड़ता है Reason being? Reason है वह उपर वाले का करिश्मा है कि वहां पर वह एक mystery है और यह no-fly zone क्यों बनाया हो इसका कहा reason है? वहलब यह naturally है कि ना कोई चिडिया जाती उसके उपर से ना कोई plane जाता उसके उपर से कोई भी चिडिया आपको नहीं दीखी कि जैसे होता है मंदिर के उपर में काफी हर जगा चिडिया बैठती है वहां कुछ से नहीं है और भीड़ भाई मैसिव नंबर में आती है बहुत बहुत महांता है कितने लोग हो तोंगे ऐसे लगभग डेली लाग से दो लाख लोग होते हैं लेकिन जो जगनात यात्रा होती है जो रथ यात्रा जिसको बोलते हैं हम लोग इस बार पिछले दो साल से हम लोगों को सेवा करने का मौका मिल रहा है वह पर तो पिछले बार कोविड था थोड़ा लोग डरे वे थे इस बार मिनिममम 25-30 लाख लोग ते और वह एनर्जी इतनी अलग है ना लोग रथ को टच करके ना उनको लगता है कि उनका लाइफ पुरा पवित्र हो गया वो अचीव कर ले उनको लाइफ में जो उनको करना था जो दर्शन करने थे अच्छा बाई थोड़ी इस यात्रा के बारे में समझाओ ना यह कैसी होता क्या यात्रा के पंदरा दिन पहले जगरनाच जी को बुखार होता है वो शनान करते हैं शनान करने के बाद वो बुखार होता है वो बोला जाता है वैसा तो मंदिर वहां से अराउंड दो किलोमेटर के डिस्टिंस पे है तो वहां जाते हैं वहां जाते हैं उसके बाद रिटर्न आते हैं उसको बावड़ा जातरा बोला जाता है जिनको जगनाजी और बाकी सुबद्रा जी को वेलकम करते हैं वापस जगन और मतलब लोग रत को टच करने के लिए भी तरस्ते हैं, अगर वो टच भी कर लेते हैं, उनके फेस पे वो खुशी, नेक्स लेवल खुशी होती है, जो रत टानते हैं जो रस्ती भी बंदी होती है, उसे भी छूले है, मैंने भी रील्स में देखा तो उनको बढ़िया एनर्जी फील होती है बिल्कुल, बिल्कुल, वो अलगी जगा है, अगर नॉर्मल जहां पे जिस तरफ हवा चलती है, चाहे वो कोई भी जंडा हो वो उसी तरफ लहरता है, लेकिन जगनात मंदिर में वैसा नहीं होता है, अपोसे डारेक्शन में फ्लो होता है तो यह भी एक वहां की मिस्ट्री वो भी एक साइन्स को यह है कि वो चीज कैसे हो रहा है, उसके ठीक साइड में और एक मंदिर है, जो हवा की डारेक्शन है वो हवे की डारेक्शन में यह हो रहा है, लेकिन जो जगनात मंदिर की वह है वो अलग डारेक्शन में है और वहां का जंडा भी रोज चेंज होता ह जंडा क्या signify करता है? जंडा की चीज का है वब इसे के लिए? जंडा तो मंदिरों पे लगता ही है, उपर चोटी पे जंडा लगता है जो चड़ते भी है मंदिर जंडा change करने के लिए वो बिना कोई support के चड़ते हैं कोई support नहीं है, around 241 feet का वो है, कोई support नहीं और डेली मंदिर में मंदिर का जंडा change होता है और ऐसा बोला जाता है कि अगर change नहीं होगा तो अठरा साल के लिए मंदिर बंद हो जाएगा, तो यह चीज भी है तो मैं तो मेरे को नहीं करके, हर महने ही वैसा मैं try करता हूँ कि वो जंडा change होते विए देखूँ क्योंकि उसकी वो देखना भी बहुत बड़ी बात है तो और मैं try भी करता हूँ कि वो जंडा जो उतर है, मैं घर ला सकूँ अपने ऐसा होता है? हाँ जी, हाँ जी बिलकुल, अगर आप किस्मत में है आपका और उपरवाले की कृपा है तो वो मिलता भी है भक्तों को अच्छा, अरे वाँ यह चीज ना साइन से अलग है, साइन से बढ़कार है कि जो समझी नहीं जा सकती नहीं जा सकती और जैसे वहाँ भोग बनता है, चपन भोग जिसको हम लोग बोलते हैं, प्रशाद बोलते मंदर में उसके ना आठ लेयर्ज होते हैं अविसली जो लेयर्ज है नीचे से ही पहला पकेगा लेकिन वहाँ पे सबसे पहले उपर वाला पकता है फिर नीचे स्टेप बाइ स्टेप वह नीचे वाला पकता है और जितना वहाँ पे सोचो प्रशाद कभी भी वहाँ कम नहीं पड़ता है अगर 80,000 लोग हैं तो 80,000 लोगों के वहाँ रड़ी रहता है अगर 100,000 लोग आते हैं दर्शन करने तो 100,000 लोगों करीड़ी रहता है और कभी एक्स्ट्रा भी नहीं बचता है कभी भी खाना भी वह वेस्ट नहीं होता है वह भी एक हट के चीज है खाना वेस्ट तक नहीं होता है ना जादा होता है ना कम होता है तो वो भी एक बहुत बड़ी चीज है बहुत बड़ी मिस्टरी है यह यह जो साइन्स के वो बनते है ना कि साइन्स ही साइन्स है उन्हें जानके देखना चाहिए साइन्स नहीं समझ पारी तो मैं भी नहीं समझूगा बिल्कुल वो लोग नहीं समझ पाएंगा इस चीज को सही बात है भाई भाई तो अब आपकी ज़रा एंजियो जर्नी को जानते हैं क्यों सिख एड की शुरुआत हुई कैसे आपको आया माइंड में कि मैं कुछ करूं लोगों के लिए बाई ये बहुत अच्छा गाम कर रहे हैं बहुत बड़ी बात है यार जो आप कर रहे हो नहीं है हर किसी के बसकी नहीं होता और जनुरिली बिग रिस्पेक्ट फर यू बहुत सभी चीज कर रहे हैं मैं भी नॉमल कॉलेज वाले जाता था गुमता फिरता था दोस्तों के साथ ऐसा मेरा कोई भगवान के तरफ भी लगाव नहीं था या सेवा के तरफ भी ऐसा कुछ नहीं था मेरा लेकिन जब कोई आया मैं आज नॉमल सब के गुर्दवारोज में न मतलब छोटे एंजियो जो रेगुलर बेसिस पर काम करते हैं तो लोकल एंजियो होता है मैं उनके साथ जुड़ा हुआ था लेकिन मेरे अंदर से वो सेवा की बावना नहीं थी बिल्कुल भी तो जब कोई हुआ यह चीज जब मैंने टीवी में देखा क्योंकि ओडीसा एक ऐसी जगह है लेबर्स बहुत आते हैं वहां से आप सूरत देख लो दिल्ली देख लो कहीं भी जग देखोगे ना 90% लेबर्स आपको ओडीसा के मिलेंगे तो वो बाहर काम करते हैं तो वो चीज जब हुआ जब लेबर्स चल के आ रहे थे कोविड में फर्स्ट पेव में तो सब ट्रांस्पोर्टेशन बन था तब जब मैंने टीवी में चीजे देखी तो मैं को समझ आए कि यार मैं घर पे बैठके कर क्या रहा हूँ लोग इतने बड़े प्रॉब्लम में चल के आ रहे हैं चलो अगर ट्रांस्पोर्टेशन नहीं प्रोवाइट कर सकते हैं कुछ खाने का समान तो दे सकते हैं कुछ तो कर सकते हैं initiative तब माइंड में आया है कि चलो सेवा करते हैं तब ना सिखेट का मेरे माइंड में कुछ था ना मैंने नाम सोचा था कि जाके बस लोगों की help करते हैं तो मेरे एक भाईया है सबीर भाईया जो इसके co-founder भी है तो उनके साथ मैं तब मिला तब भी Instagram से हम लोग मिलें, ज्यादा distance भी नहीं है, around 20-25 km के distance में रहते हैं तो मैंने उनको देखा कि वो भी सेवा कर रहे हैं, तो मैंने उनको contact किया, वना भीया साथ में मिलके करते हैं तब हम लोगों ने water bottle distribute करने से शुरू किया तब जब शुरू किया, तब on a daily basis, 10,000 पानी bottle हम लोगों डिस्ट्रिब्यूट करते थे और ऐसा नहीं था कि एक location पे, हम लोगों ने वैसा system कर लिया था पुलिस वालों के साथ मिलके, local authorities के साथ मिलके कि हर जगा camp लगा दे, 10 km के distance में, 15 km के distance में, at least पानी तो पहुंचे और थोड़ा बहुत refreshment तो पहुंचे, क्योंकि इतनी गर्मी, May के टाइम मार्च में, large में lockdown हुआ मार्च में, तो वो चीज हम लोगों ने try कि at least पानी पहुंचा है, जब लोगों का support आना शुरू हुआ क्योंकि होता है आपको एक motivation चाहिए, लोग देखते हैं आपको काम करते हुए तो लोगों ने appreciate करना शुरू किया, लोगों ने समान भेजना शुरू किया कि आप हमारे तरफ से ये दे दीजिए, वो दे दीजिए, तो हम लोगों ने फिर फुल फ्लो में lockdown में सेवा किया, तो उसी भीज हमने सोनुत सूथ से भी मिले, तब सोनुत सूथ जी वहां से मुंबई से लोगों को भेज रहे थे लेबर्स को, तब हम लोगों ने उनके साथ मिलके भी काफी काम किया, अराउंट डेड़ दो मेहना हम लोगों ने काम किया उनके साथ, प्लस जब लेबर्स तो भी Sonu Sir थे थे हमारे कि वहां पर लेबर को कोई चीज की नीट तो नहीं है, उनके बच्चों को कोई चीज की नीट तो नहीं है, उन्होंने आराउंट 100-800 टाबलेट्स बेजे बच्चों को घर पर पढ़ने के लिए हमारे से डीटेल्स ली पूरी कहा काम लोग कर सकते हैं Sonu Sir ने बहुत से काम किया है, बहुत सही, बहुत सही, उनको देख कर रहा है वही, किसी को भी देख लो इतना बढ़ी अक्टर की बात नहीं है, उनकी फील्ड से देखा जाए तो जाधा लोग नहीं कर गए, वाली बात है, तो उनको देख के हम और जाधा मोटिवेट हो कैसी भी नॉर्मल बिना इसी के भी इदर ओदर हो सकते हो तो यार लाविश लाइफ जीते है अपनी पूरी, तो इतने गर्मी में लोगों की हेल्प कर रहे हैं, तो वह देख के हम और मोटिवेटर है, वह इंसान अच्छे है, बता है, हम लोगों ने तब शुरू किया, पा सब पैसे के पीछ थे भाग रहे हैं, सब बड़े बड़े गाड़ियों के फिस्चे घर के पीछ भाग रहे हैं, लेकिन लाइफ का अबप्झेज नहीं है, आज अगर मैं मरूँगा तो मेरा कार मेरे साथ नहीं जाएगा, मेरा घर मेरे साथ heatità अगर गर मुत्छा क調 थे तो हम लोगों ने team build up की, नाम सोचा, वहां से फिर शुरुवात होती है सिखेड़गी, तो जैसे ही सब चीज कोवट का ओवर हुआ, ओडिशा में hit करता है Cyclone, 2020 में Cyclone hit करता है, हम लोगों ने पहले भी Cyclone के projects किये हैं, लेकिन मेरे लिए as a leader वो पहला project था, और लोगों के mind मे होता है, यार यह तो बच्चा है, 21-22 साल का है, यह क्या सेवा करेगा, क्योंकि generation को सेवा के बारे में को knowledge नहीं है, आज स्कूलों में science पढ़ाया जाता है, mathematics पढ़ाया जाता है, social responsibility को ignore किया जाता है, आपका responsibility क्या है towards society, वो कोई नहीं पढ़ाता है, अगर पढ़ाते भी है तो बच्चे interest नहीं लेते हैं, और teachers भी इतना interest देते नहीं हैं, तो हम लोगों ने फिर वहाँ flood पर काम करना शुरू किया, और लोगों के mind में बच्चा कुछ नहीं करेगा, ऐसी है, एक दो दिन का fame के लिए कर रहा है, एक बार भाई, बताओ, वहाँ पर क्या real situation थी उस त हम लोग पूरी के पास ही एक एरिया है, नीमा पड़ा नाम का एरिया है, एक-एक मंजल घर डूबी बड़ी है, और वो है मेरा पहला experience, मैं पहले भी गया हूँ, लेकिन पहले ऐसा होता था था ना, मम्मी घर से वोलके बेशती थी, कि पानी में मत जाना, क्योंकि उन्नीस अग्रोभी साल का लड़का थोड़ा मेको भी डर होता था तो अब मैं प्रोजेक्ट खुद लीड गर के जा रहा हूँ, मेरे साथ टीम जा रही है, अगर मैं वहाँ मैं खुद डर ना, तो लोग मेरे साथ जो जा रहे हैं, वह कैसे काम करेंगें तो जब मैं भी देखा मेर को भी पानी से डर लगता है मैं भी डर गया इतने लोग पानी में सब चट पे बैठे हैं और लाइट्स नहीं है खाना नहीं मिल रहा दो दिन हो गए तो हम लोगों ने एंडियरेफ के साथ मिलके उनको पहले कोक्ट फूड पहुंचाने का ट्राइ किया तब से हम लोग नैच तो टाउन में अगर पानी आया तो टाउन पे क्या होता है आपका घर डूबा चला गया थोड़े बहुत भर के समान खराब हो जाएंगे वो भी आप रिकवर कर लेते हैं आज अगर कोई गाउ में आ रहा है उसकी फसल खराब हो रही है उनके साथ जो उनके अनिमल्स रहते गाई रहते हैं भैस रहते हैं वो उनको इंपक्ट हो रहा है डिजीज फैल रहा है कितनी ही चीजें उसके साथ अटैच्ट है तो जब मैंने शुरू किया मैं जब फ्लड में गया खाना बगर बांट दिया हम लोगों ने तो दो दिन तीन दिन हमारा वो प्रोजेक्ट चला उसके बाद हम भी आ गए तो मैं थोड़ा यह हो गया सोचने के लिए अभी उनके सिच्वेशन कैसी है अभी वो कैसे रह रहे है कितने लोगों के तो कच्चे गर रहे हैं उनको तो उन्होंने साइड में करके रिप्लेस किया जगों में उनके तो घर भी खराब हो गया कमर तक पानी था है लोग सेवा करके आगए है लेकिन जब बाद में गया सिच्वेशन तो और ज्यादा खराब लोगों को जो गाई थी बाकी सब चीजे थी इनोंने अपना फार्म खोल के रखावा है सब खराब हो गया कितने गाई हैं कि गाई और भैसर की डेथ होगी है फसल खराब होगी है गवर्मेंट से हल्प मिलती है जरूर लेकिन वो हल्प मिलते-मिलते वो इतना टाइम हो जाता है कि फार्मर्स भी फ्रस्टेट हो जाते हैं आज गवर्मेंट भी अपना असेस्मेंट करीगी कितना लॉस हुआ है कितना नहीं हो अपने अकॉर्डिंग लिए जो उनका प्रोसेस है पर अपना फसल शुरू कर सके तो हम लोगों ने फिर वो प्रोजेक्ट पर काम करना शुरू किया जब वो प्रोजेक्ट को लोगों ने काम किया तो अराउंड 200 घर हम लोगों ने रीबिल्ड किये अराउंड 75-80 लोगों को गाई लेके दी जो कि death होगी थी वो चीज उनका फिर re-establish उनको फिर अपने पैरों पे खुद खड़ा किया जो चीज मैंने भी कभी नहीं सोचा था कि हम लोग कर पाएंगे वो लोगों का support ऐसा आया और वो step by step हम लोग अलग-अलग projects में काम करते रहें चाहिए ओडिशा floods हो अभी आपको प मैंने खुद अपनी आखों से देखा है लाइक हम लोग spot पर पहुंचे तुरंथ वो spot हम लोग से around three hours का distance है मैंने literally मैं जो छोटा हाती बोलते है जो जिसमें समान वगएरा जाता है बॉड़ी फेकी वे थी एक के उपर एक और सब डेट सब के सब डेट खून पूरा गिर र अभी तक कितने लाश होंगे जो रेकरगनाइस तक नहीं हो पाएं अभी तक वो hospital में पड़े में लोग रेकरगनाइस तक नहीं कर पाएं किसी का face खराब हो गया किसी का body रहे रहे कि इतना दिन क्योंकि 2-3 क्योंकि blood इतना आ आ गया इतने सब चीज आ गया जितना भी उसक बहुत साइड चीज है बहुत साइड एक human error के वज़े से इतने लोगों की जान चली गई उस पर हम लोगों को काम करने का मुका मिला जब हम लोगों ने लोगों को rescue किया और एक बात है ओडिशा की सब साथ खड़े हो जाते कभी भी जो issue हो जो कि मैं वहां रहता हूं तो मे accident हुए है blood की shortage होगी मतलब blood देने के लिए लोग जगडा कर रहे थे literally कि मेरी blood ले लो मेरे blood ले लो तो रातो रात उन्होंने 900 blood unit collect किया और वो पूरे duration में तीन दिन के duration में 7000 unit blood collection हुआ तो दाट लोगों को problem ना हो जिसको blood चाहिए तो वो एक साथ सब stand होके वो situation को लोगों ने face किया ambulance और government मेरे को नहीं लगता कोई भी government जैसा ओडिसा का government काम करता है कर पाएगा चाहिए वो flood हो चाहिए वो कोई natural disasters कोई भी हो और ये train वाले incidents हो इतनी जल्दी ambulance arrange करना इतनी जल्दी hospital में सब चीज करना और इतने जल्दी doctors को वहां पर arrange करना और ऐसा नहीं है कि लोगों को बस admit किया और छोड़ दिया regular basis पे उनसे मिलन doctor's treatment ठीक कर रहे ना नहीं कर रहे हैं जिनकी death वही उनको aid provide करना देखो जिसका death हुए उनके साथ तो और कुछ किया जानी सकता लेकिन at least उनको होसला तो दिया जा सकता है पैसा देके तो हम लोगों ने भी फिर वहां पे काफी wheelchairs वगएरा distribute किया refreshments वगएरा distribute किया जो family वह आपके पास reservation का list रहेगा कितने जन reservation में आ रहे हैं वह तो पैक्ट है वह तो hill नहीं सकते हैं तो सोचो वहां पर कितने deaths होई होगी वह चीजहों पर भी अम लोगों ने काम किया है अब काफी areas आप बता रहे थे कि जैसे floods आए थे तो government को वहां तक पुछने में बहुत टाइम लग जा रहे थे देज़ा रहे थे वह बहुत टाइम लग जा रहे थे कि वह बहुत टाइम लगा रहे थे फिर्स टाइड पहुचाने में किसानों को जिनकी जहां पर गाय भैस पर गापिर इस पर काम हो रहा है और इसमें आप इस चीज के आया ना जिसको नहीं भी चाहिए होता वह भी आ जाता है सामने तो उनको प्रॉपर assessment करना पड़ेगा उनको assessment करने में time लगता है, वो head office से order आएगा, फिर नीचे जाएगा, फिर नीचे जाएगा, फिर वो survey करेंगे, फिर वो report करेंगे, तो वो कोई भी government body हो, उनको time तो लगेगा, अब हमको तो किसी को report नहीं करना है, हमको बस लोगों तक पहुंचना है, as हम लोग flood के time पर काम करते हैं, अब तो ऐसा हो गया, पता ही चलिया है कि क्या impact होगा, और कैसे क्या होगा, हम लोग सब चीज पहले सी ready करके रखते हैं, अभी Punjab floods में हम लोग काम कर रहे है, पंजाब floods जब पहले आया था, around 2018-2017 में, तब तो हम काम नहीं करते हैं, हमको पता नहीं था, हम लोगो पापा ममी कहते हैं, बहुत ज़्यादा impact होगा है, अभी जब हम लोगों ने देखा है, मतलब ऐसा कोई जगे नहीं था, जो कोई पिंड नहीं था, जब फर्स्ट इनिशियल स्टेज पे, जो पानी के अंडर नहीं था, शिटीज तक डूब गी है, पत्याला में, मेरे पैसा नहीं है कि पत्याला के आउटर एरिया में कुछ है, तो बहुत ज़्यादा impact होगा होगा है, अच्छा बाई, कोविड में काफी NGOs जब थे, जब कोविड हुआ था उस तम काफी NGOs के बारे में news आ रही थी कि ये लोग पैसे रेस करते हैं और लोगों तक facilities नहीं कैसे figure out करें कि हा, this is the right NGO to donate money to? COVID के बाद ये चीजे काफी हो गई है कि बहुत सारे NGOs खुले और ये tax बचाने का भी बहुत अच्छा scam है, हमारे पास भी offers आते हैं इस बारे भी बात करेंगे, पहले आप ये बताओ कि right NGO तक कैसे पहुचे एक आम आदमी, अपना पैसे कैसे donate करें basically अब हम लोगों ने जो system कर दिया है, हम लोग अब ज्यादा fund raise करते ही नहीं है, आपको wheelchair दे दो, हम distribute कर देंगे आपको राशन देना है, आप राशन किट हमको बना कर दे दो, हम distribute कर देंगे अगर आप आपको कोई अभी जैसे हम लोगों ने पंजार flood में काम किया, एक बंदा दा कि भाई हम लोगों को ना, 2000 राशन किट distribute करना है हम लोगों ने area locate कर दिया, भाई आप साथ में चलो, हम लोग दे के आते हैं तो उनसे के आना वो transparency भी रहीगी और उनको पता चलेगा कि वो पैसा किसको दे रहे हैं आज अगर कोई medical issue भी आता है, अगर कोई बंदा आता है कि उनको 1000 पे donate करना है, 2000 डोनेट करना है हम as a medium ही काम करें, अगर हम लोग fund raise करते हैं, देखो, पैसा है, कब किसकी नियत बदल जाए, कुछ पता नहीं मैं अपनी बात भी कर रहा हूँ, और किसी हो सकते है दूसरे की बात हूँ तो हम लोग वो एक ऐसा process शुरू करने का try कर रहे हैं कि at least, वो एक transparency बहुत जादा बढ़ जाएगी उसमें बट एक point के बाद रहेगा ना, कि हम fund raise भी करें ताकि across the country से हमको fund आया और फिर आपकी आप और जाए ताकि कभी कोई emergency हो, तो आपके पास funds रहें, help करें वो तो देखो, trust पे ही काम चलता है और हमारा तो ऐसा है, हम अपना balance sheet website पर update कर देते हैं तो लोगों को doubt ना हो, लोग देख लें कितना घरचा हुआ है, कहां घरचा हुआ है यह उत बड़ी अजीज कर लें आप, यह ठीक है तो हम लोगों ने website पर balance sheet ही upload कर देते हैं every year plus team members में भी ना वो चीज आ जाती है कहीं ना कहीं पे, पैसो की बात पे वो भी आ जाती है कि कौन कहां use कर रहा है, क्यां नहीं तो हम लोगों ने team में भी वो password वाला system किया वह सिर्फ जतने initial team members है, वो login करके देख सकते हैं पैसा उठा रहे हैं, help नहीं कर रहे हैं यह general हो रहा है अभी और covid के बाद बहुत ज्यादा बढ़ गया और हम लोगों ने शुरू शुरू जब शुरू किया तो नए थे हम लोग, लोगों को पता ही नहीं है वो भी पता चल रहा है यह financial year से हम लोगों ने तो ऐसा किया है कि कोई अगर particular project में donate कर रहा है वो project की report भी हम उनको भेजे, via WhatsApp कि उनको पता लगना चाहिए For example, अभी हम लोगों ने जगनात पूरी में जो हुआ हमारी सेवा वहां पे हम लोगों ने refreshments बाटे थे पानी bottles हो गएरा हो गए बाकी सब चीज़े होगी बाटी थी तो जो पैसे आये हम लोगों ने कितना fund raise किया कितना समान आया और कितने लोगों को हम लोगों ने benefit किया वो चीज़ों से जो donation वो particular cost पे आया हम लोगों ने सबको WhatsApp कर दिया वो लोगों देख पाएंगे कि हाँ इतने पैसे आये इतने बच्चे अभी जैसे हम लोगों को 15 लाक रुपे रेज हुआ और जगनात पूरी के सेवा के लिए हम लोगों ने 10 लाक लगा वो 5 लाक हम लोगों ने सेव कर दिया next year के लिए जो particular cost के लिए donation आता हम लोगों वही cost के लिए use करते है तो हम लोग आपकी मान की श्रद्धा है आप चाते हैं कि जगनात मंदिर में जाए आप चाते हैं कि वह पेशिंट को जाए तो हम लोगों फिर वही projects में ही हम लोग यूज करते हैं और यह जो scam की बात NGO वाला scam का बात है हम लोगों को regular offers आते है regular बड़े से बड़ी company क्या बोलते हैं तोड़ा बता और कितना amount का लाते हैं आपको 100 करोड हम देंगे आप अपना 10 करोड रख लो यह पहला offer आया मैंने भी सोचा यार सही है जो fact है कि यार पैसे मिल जाएंगे लोगों की help हो जाएगे मैंने अपने CA से बात की भाई यार तो ऐसे होता ही है कोई दिक्कत नहीं है यार होता है तो फिर कर लेना चाहिए लेकिन जब मैंने अपने parents से बात की बड़े लोगों से सला लिया कि क्या करना चाहिए तो यार तू गलत पैसों से लोगों की सेवा करेगा तो वो सेवा का कोई value नहीं है वो scam के पैसे है अगर कोई normal पैसे तेरे को दे रहा है तू अगर उसको help करेगा ना तो वो होगा भी यह actual सेवा है लेकिन उनको scam करने में support कर रहा है तो इसको सेवा नहीं किना जाएगा तो फिर मैंने भी जुचा कि नहीं यह गलती नहीं करना है क्योंकि यंग लड़का इतना knowledge नहीं है और जिनसे पूछ रहा हूं सब बोल रहे हैं तो फिर मैंने नहीं वो चीजों पर फसना ही नहीं भाई बहुत सही है आपने decision लिया आपने बहुत बढ़िया चीज करें इतना बड़ा amount सुनके भाई कोई भी कहा कि यार 10 करोड मेरे हो जाएंगे तो चल मैं सेवाई कर दूँआ लेकिन जो आपने उस पर ध्यान दिया बड़ी बात है यह बहुत बड़ी बात है commendable job यार हमारे देश में ऐसे लोगों का होना बहुत जरूरी है और ऐसे लोग बढ़ने चाहिए मतलब क्या काम कर रहे है भाई अभी पंजाब की situation थोड़ी और अच्छे से बताओ हिमाचल तो पूरा डूबा हो आया इस समय वहां तक पहुचना तो मुश्किल है पंजाब में कैसी situation है अभी क्या क्या करा आपने आपकी आखे देखके हम सब भाई से कह रहेते कि भाई क्या हो गया थके वे हो तो भाई ने का पांस दिन से मैं सोया नहीं पहुचने लाइक situation नहीं थी roads वगेरा सब डिस्कनेक्ट हो गए तो महां पहुचना बहुत मुश्किल था तो पंजाब की टीम से मैंने बात की क्या प्रोजेक्ट कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं तो पंजाब की टीम भी नहीं है हम लोग सब यंग लोग है अराउंड 27 साल के सारे लड़के हैं अब हमारी टीम जो ओडिसा में है उनको flood का habit है हम लोगों ने 4-5 नैचरल डिजास्टर्स में काम कर लिया तो हम ट्रेन हो गए हैं वैसे कि हम लोगों को डरनी लगेगा क्यूंकि पानी में जाना 15-20 पानी में जाना हम लोग तो बोट में बटने जाड़ते हैं तो हम लोगों ने फिर अपनी टीम ओडिसा से फिर यहां आया है कि पंजाब टीम को साथ ले लेते हैं अटलीस उनको experience भी हो जाएगा और हम properly काम भी कर पाएंगे जब हम पहले दन आये हमारी खुद की फटकी कि इतना पानी और नॉर्मल फ्लड का पानी और वो जो लेहर आते है न वो फरक होता है उसमें तो लेहर भी थी हाँ उतना फ्लो था पानी उतना जोड था हम तो खुद डर गए क्यार कैसे करेंगे और NDRF की टीम भी उतनी नहीं थी क्योंकि वो सब रेस्क्यू कर रहें लोगों को लोगों को सई जगे पहुंचा रहें हमारे साथ तो जाएंगे नहीं क्योंकि इनिशल टाइम था उस तहीं तो हम लोगों ने अपने बोट अगेरा अरेंज किये सबसे पहले हम लोग गए पतेयाला के तरफ पतेयाला में फतेगड साहिब गुर्दवार है फतेगड जगा है और टाउन है हर जगह हम लोगों ने पहले सभी किया कि नीट क्या है तब हम लोगों ने ब्रेट्स हो गएरा बट्ने शुरू की जैम्स हो गएरा जो रेडी टू इट है जो अटलीस्ट वो खाके एक दो दन सवाइब कर सकते है तो फिर पानी की बॉट्ल्स देखर की नीट ज़्यादा पड़ रही है तो वो चीज़ पर हम लोगों ने काम करना शुरू किया तो अभी फिर ऐसा सिच्वेशन आ गया टीम हमारी वहाँ पर और कल काई इंसिडेंट है कल हम लोगों करना रिक्वार्मेंट आया था कि यह जगे पर ना ओडे मौस जुगर मतलब मच्चर वगएरा बहुत है तो ओडे मौस वगएरा की जरुवत है तो आप लेके पहुचिए राउंड हजार फैमिलीज हैं वहाँ पर तो लोगों ने सोचा जाई रहे हैं पानी में बच्चे भी होंगे दूद वगएरा लेके चलते हैं अच्छे घर वाले जिनके मतलब अगर पानी में डूबे वह हैं लेकिन फिर भी आपको दिखे का कि यार वेल्ट सेटल्ड है वह भी भाग भाग के चला चला के बुला रहे हैं कि यार दूद दो दूद दो मेरे घर में बच्चा है ऐसा सिचुएशन तो क्या है लाइफ आपके पास पैसा है घर है सब चीज है लेकिन आप ऐसा नाचरल डिजास्टर में फसेवे हैं कि आप कुछ नहीं कर सकते मैंने देखा मतलब कल का इंसिडेंट था वह लेके जा रहे थे एक आंटी की डिलिवरी होनी थी नेक्स लेवल पेन में बोट में लेके जा रहे उनको वह कंडेशन मतलब बंदा देखके ना अंदर से रो देगा क्या हो रहा है हम जैसे लोग पैसे के पीछे बाग रहे हैं सब चीज कर रहे लेकिन ये काम करेंगे ना तो पता लगता है कि यार कोई परपस से आया हम वो चीज हम लोगों ने फिर वहां पे किया और हम रेगुलर अब काम करते रहेंगे जैसे वोडीशा में हम लोगों ने किया फार्मर को हेल्प किया ये चीज अभी सबसे जाधा यहां भी फार्मर ही इंपक्ट हुए है ताउन वगएरा मैं तो छलो ठीक है नॉमल है जैसे चल रहा है चल रहा है लेकिन यहां भी फामोज ज्यादा इंपक्ट हुए है डिजीज ज्यादा फैल रही है तो वो चीजों पर हम लोगों ने अब सोचा है कि मंडे से वो चीजों पर आप काम करना शुरू करेंगे अब जरा ओडियन्स को अपने बिजनस के बारे में भी बताओ कि आप क्या करते हो फुल टाइम और अपने ब्रैंड के बारे में भी थोड़ी अवेरनेस दो मैंने बिजनस करना शुरू किया जब मैं 16 साल का था जब मैंने 10th pass किया तो में को शुरू से फैशन का कीड़ा था मैं बले कपड़े फैशनेबल नहीं पहनता हूं लेकिन मेरे को है की कपड़े ऐसे होने चाहिए वैसे होने चाहिए तो अडिसा थोड़ा आउटर स्टेट में आता है आज अगर आप नॉर्थ में आज पहन रहे हो ना तो वो ट्रेंड वहां पे छे मैने बाद आएगा मैं 10th पास किया मैंने पापा बोला पापा मैं तो गार्मेंट स्टोर खोलूँगा अब बोले यार पढ़ ले लिख ले क्या है इस सब चीजों पर फज़ रहा है और मैं था भी आवरे स्टूडेंट ऐसा कुछ यह नहीं तो मैंने बोला पापा मैं एडजस्ट कर लूँग मैं पढ़ भी लूँगा साथ में और मैं पर लूँगा तब मैंने एक गार्मेंट स्टोर स्टार्ट किया रीटेल आउटलेट और 15-16 साल की उमर में 10 पास करके ऐसा सीन था सुबह 6-10 कॉलेज हो 7-10 कॉलेज होता था ग्यारा बज़े आके शॉप खोलनी है अपनी टूशन के टाइम पर दो गंटा शॉप बंद करना है फिर आके खोल के फिर दुकान में भुक खोल के बैड़े जानी है अगर एक्जाम सा अगिये तो यह सीन था पूरा तो तब मैं को थोड़ा सेविंग्स और शुरू की लोगों को देखा गिया नहीं यह चीज तो कर रहा हूं ल तब हम लोगों ने शुरू किया स्क्यूडेक और स्क्यूडेक शुरू होते ही वह एक बलास था आज अगर हम लोगों ने पांच लाग की सेल पगड़ के चली थी ना महने की वह पंदरा दिन में पांच लाग हो गया ऐसा सीन हो गया पूरा सबसे प्यार मिला इतना तो टीम में हमारी दो-तीन जनों की टीम थी तो वहां पर पता चला कि पैसे आने के बाद ना रिलेशन भी रिलेशन नहीं होता वहां पर जब हम लोगों ग्रो हुए हम लोगों ने एक फंडिंग राउंड रेस की तो हमारे पास ने बंदा था भाई टाई भी बंदा था ज बंदे के पास थे 5% share जो website संबालता था zero investment कुछ उसका investment नहीं था हम लोगों ने बोला तुँ आ website संबाल, online संबाल 5% ले ले जब उसने देखा funding raise होगी इनको तो जादा पैसे बिल रहे है उसने फिर बोला website delete अरे तेवी बिजनेस तगड़ा business चल रहा है website delete हम मेरे को 20% दो जानता हमें 5 साल से हूँ और भाईयों वाला प्यार है ऐसा नहीं है कि जाना और बोला कि business में आ जा जा भाईयों वाला प्यार है कहीं जाना भी है ना अगर कोई बाहर ट्रिप पे भी जाना है तो जो हमारे पांच जनों का ग्रूप होता था उसमें वह होता ही था दोस्ती घहरी थी मतलब है घहरी दोस्ती थी अच्छा bond था आना जाना था सब चीज बढ़िया था तो पैसे के वाज़े से वह relation खराब हो गया relation तो खराब हुआ, business भी खराब हो गया तब मैंने एक बात सीखी कि यार जो भी कर लो on papers करके शुरू करो तो वह चीज है हम लोगों ने फिर आभी figure out किया team proper build की जो funding भी raise की थी हम लोगों ने उसने भी फिर withdraw कर लिया कि आप लोग यार आपस में ही कलेश है आपके मैं इन्वेस्ट करूँगा है तुम लोगों क्या करोगे फिर पैस होगा तो website delete फिर देरे देरे around January में ये चीज हुआ अब अभी जो सम्झो July चल रहा है वो setup करते करते छे मैने पिछे हो गया है समर कलेक्शन जहां हम लोगों ने पर्चेस कर लिया था जैनवरी से मों लोगों की पर्चेजिंग शुरू हो गए थी अभी तग हम लॉंच नहीं कर पाए क्योंकि वो प्रॉपर टीम ही नहीं हो पाई हम लोगों ने वो ट्रस्ट पे इतना छोड़ दिया था सबके कि तू है उब साइट समझ एउंलाइन समाल रहा है दू तो संबहाल तू यहां पर आकाउंट समेल रहा है दूसमितल च्छी तू अरवक्षर चाहर में हो पर पीया प्हर मेर Gram & sociale कोषय रख यहां से लगने अरो मेल वार उनाक है क्मा क्भीर है ता आपके बंढों मरी इनवेस्म् को लगा यार सही फ्लो में जा रहा है फंडिंग भी रेज होगी वो एक दिन में सब चीज पुरा शाटर हो गया खत्तम दो मेने तो मेरे को लग गए वो चीज से रेकवर होने में मैं अट लीस्ट वो चीज से निकलू तो रेकवर किया वेबसाइट के लिए बंदे प्रॉपर खोजे और सब अब ऑन पेपर किया मैंने अब किसी के साथ कोई पार्टनर्शिप नहीं है अकेला हूं सेल्फ मेड हूं बले कम बेच लूँगा लेकिन नहीं सही है बाई कलेश तो नहीं होंगे ना सही बात है बाई दोस्त भी गए और बताओ बिजनेस भी गया हम तो आप सब के अब मतलब क्या बोले एक्जामपल देते हैं आप सब के बीच में प्यार है हमारा किसी सब बात भी अगर होता है ना फ्रेंडशिप का अगर कोई बीच में फोटो डाला था आपके बच्पन की तीनों एक साथ थे वह भी देखके हम लोग दिखा रहा था अपने भाई को कजन को कि देख यार इसको बोलते हैं प्यार इसको बोलते हैं दोस्ती वह तो इसको मतलब वह दोस्त नहीं थे जो चले गए वह थोड़े टाइम के जो थे वह लर्निंग थी बाई बेसिकली लर्निंग थी और मेरे कहाल से जो आपका करमा है इतने टाइम का अच्छा वह अब फल देगा और मैं जंता से भी दरख्वास्त करूंगा कि भाई को सपोर्ट करना है हमें भाई छे महीने पीछे गया है तो अब इसको एक साल आग कि आप जितना भी धरम के पीछे भाग लो पाठ पुजा कर लो कुछ करना है कर लो अगर आपके करम ठीक नहीं है तो वह सब वेस्ट है सब वेस्ट है अगर आपके अच्छे करम नहीं है आप लोगों के साथ अच्छे से बात नहीं कर रहे है अच्छे से ट्रीट नहीं कर सबसे बड़े भगवान तो वह है आपके घर में आप अगर उनके चरण छू के सुबह निकलते हो ना आप सक्सेस्फुल हो गई हो गई वह भी एक माबाप की सेवा भी सबसे बड़ी सेवा है आज अगर मैं बाहर सेवा कर रहा हूं और पेरेंट्स के साथ गलत ट्रीट कर रहा हूं तो वह सेवा कभी कोई बहुत जादा है भाई कि लोग नहीं करते जादा रिस्पेक्ट अपने पेरेंट्स की बार करनी चाहिए वा जनारेशन के आप समझते हो ओल्ड मेंटालिटी बहुत गलत खीजिज है भार भार बहुत दिखावा करेंगे की हमने यह करदियाया कर दिया कर गर वह द्री ऑप चल कर रहा है यह जह तो बहुत बड़िया काम कॉर मैं करते रहो ऐसे ही काम हमारा भी सपोर्ट है आपको वही description में link है, आप जाओ SKU DEC की website को check out करो, description में sick aid की भी सारी details है, जरूरी नहीं है, मतलब हम ना सोचते हैं कि यार हम क्या करें, क्या करें, तो जरूरी नहीं कि आप खुद field में उतरो, पर अगर आपका intention है help करनेगा, तो ऐसे लोग, रौनक भाई जैसे लोग हैं, जो field पर उतर सकते हैं, जाके पहुँचके on-site help कर सकते हैं, तो अगर हम अपने घर से भी इनको support भेजे ना, वो भी बहुत बड़ी बात है, और भाई ने यहां पर बताया भी कि ज़रूरी नहीं कि आप पैसे से help करो, आप कुछ भी चीज है, आप directly help कर सकते हो, तो trust का तो यहां प पैसे से भी कर रहे हो तो transparency है, balance sheet सब बता दिया भाई ने तो कोई दिख्कत वाली बात नहीं है, भाई इस podcast में हम यह नहीं बोलेंगे, like करो, comment करो, या share करो, इस podcast के जरीए भाई को donate करो, भाई का जो NGO, जो काम कर रहे हैं आप पैसा पहुचाओ, और लोग की मुदत करो, अगर आप student हो, कि मैं तो कमाता नहीं, मैं कहां से पहुचाओं तो भाई, सेवा आपके mind से, आपके दिल से होती है, जहां चाहा होती है, वहां रहा होती है, आप volunteer कर सकते हो, जरूरी नहीं कि आप सिखेड में डोनेट करो, अपने घर के बाहर जाके किसी को मदद चाहिए, उसकी मदद कर दो, और जरूरी नहीं होता कि भाई, एक्स्क्यूज़ ढूंडो हर चीज में, कि भाई, मदद करना बहुत जरूरी है, अच्छे इंसान की रहा पे चलो, तो रॉनक भाई, और और कुछ आप कहना चाहते हो, हमारी ओडियन्स से, मैं यहीं बोलना कि अज स्वच्छ के अच्छे कर्म करो, लोगों की हेलग करो, आज अगोलना की हीलगी आपके गढूरी हो ड़ाई हो, तो प्रॉबलम में होंगे, अगर आप बीच बोग है तब ही उसका फल आईगा, तो आसपास लोगो की जितनी हेलक और सकते हैं और ऑगर आपके घर पर कोई maid है उसका बच्चा नहीं पढ पारा उसको पढ़ा दो आपके घर के साइट में कोई बाबा है जो अपने medicines नहीं खरीद पारा उनके बच्चे नहीं well settled है उनको medicines दिला दो कुछ न कुछ करके अपना contribution towards society देते रहो जितना आप society के तरफ contribute करोंगे न उतने ही और अच्छे लोग आगे आएंगे उतने ही लोग और मोटिवेट होंगे काम करने के लिए और खुद को भी अच्छा लगता है वहला खुद भी satisfaction होती है कि आपने ऐसा काम किया है बहुत अच्छा लगता है ओसम गाइज मिलेंगे आपसे नए पॉड़कास्ट में तेल देन सारी डीटेल्स आपकी description में है जाओ गो थ्रू करो और रौनक भाही का इंस्टा भी है इनसे जोड़ो और skewdeck को प्यार दिखाओ sick aid को प्यार दिखाओ इंसानियत को प्यार दिखाओ और प्यार से रहो मिलते हैं बाई बाई